आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which one is an anatomical adaptation in plants growing in dry habitat? पूछा गया है कि कौन सा यहाँ पे ड्राई हैबिटेट के प्लांट्स होते हैं जिनमें एनाटॉमिकल एडेप्टेशंस जो हैं वो क्या होते हैं। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पे क्या क्या ऑप्शंस प्रोवाइडेड है। तो फर्स्ट बोला गया है stems become leaf like and are fleshy green, और फ्लैशी ग्रीन लाइक और लीफ लाइक स्ट्रक्चर अगर दिखाई दे तो ये बेसिकली मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर हिसाब से हम लोग जानते हैं, और ये मॉर्फोलॉजिकल यानी जिसे हम लोग देख सकते हैं उसे कैरेक्टर को हम लोग कहते हैं, ना ही ये एनाटॉमिकल फीचर है। और ड्राई हैबिटेट में अगर बात करें तो यहाँ पे ऐसे प्लांट्स पाए जाते हैं जो कि मोस्टली सी फोर प्लांट्स होते हैं, जैसे कि ओपुंशिया हम लोग कह सकते हैं, या फिर मेज भी अगर कहें तो वो गलत नहीं होगा। नेक्स्ट है डीप पेनिट्रेटिंग रूट्स, और डीप पेनिट्रेटिंग रूट्स जो है ये भी मॉर्फोलॉजिकल फीचर में ही आता है और ये एनाटॉमिकल फीचर में काउंट नहीं होता है। एनाटॉमी का मतलब होता है जो इंटरनल फीचर्स होते हैं। नेक्स्ट है well develop water storage tissue, और ये एक ऐसा पॉइंट है जो कि बेसिकली एनाटॉमिकल होता है, और एनाटॉमिकल का मतलब होता है कि इनके अंदर इनबिल्ट टिश्यूज जो हैं वो दिखाई देते हैं, जो कि सिर्फ इन्हीं प्लांट्स में पाए जाते हैं जो कि ड्राई हैबिटेट में रहते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि वाटर का जो स्कारसिटी है वो बहुत ही ज़्यादा स्कारसिटी यहाँ पे दिखाई देता है, जिसके वजह से ये लोग अपना वाटर जो है वो इसी टिश्यू में स्टोर करके रखते हैं। तो इसीलिए हम लोग थर्ड ऑप्शन को ही टिक करेंगे जो कि इस रेस्पेक्ट में करेक्ट है। नेक्स्ट है जहाँ बोला गया है लीव्स मॉडिफाइड टू स्पाइन, और ये बेसिकली ट्रांसपीरेशन लॉस को रिड्यूस करने के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन ये भी one kind of morphological tissue है या फिर मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस है। तो इसी हिसाब से हम कह सकते हैं जो एनाटॉमिकल है वो है थर्ड ऑप्शन, और उसी को हम टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।